स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science और technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो Computer Wednesday में। आज हम लोग बात करेंगे सर्वर Immersion Cooling के बारे में। हमने लिक्विड कूलिंग के बारे में बात किया था, तो अब हम लोग बात करेंगे कि अगर आप पूरा सर्वर डुबा ही देते हो तो क्या होगा। तो यहाँ पे ये समझिए, मैं एकदम दोबारा से क्लियर कर दे रहा हूँ कि लिक्विड जो है यानी लिक्विड कूलिंग, ये कंपलसरी हो जाएगा सर्वर में, datacenter में। ऑब्वियसली आज नहीं होने वाला, लेकिन धीरे धीरे मतलब आज से चार पाँच साल के बाद ये होने लगे। जैसे कि एस एस टी पहले मतलब एक फैंसी फ्लेक्स था, देखते देखते थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो गया, फिर बूट में बनने लगा, अब देख के पूरा डेटा स्टोरेज उसी में किया जाने लगा है। यहाँ पर भी वैसा ही होगा। और यहाँ पे समझिए कि आप लिक्विड में घुसना चाहते हो तो आपके पास तीन ऑप्शन आएगा। पहला ऑप्शन होता है रियर रेडिएटर लगाने का, यानी कि आपका सर्वर है उसके पीछे आपने रेडिएटर लगाया। इसका सबसे बढ़िया फायदा होता है कि ये बेटर फ्लोर स्पेस पैकिंग देता है, यानी कि आपका जैसे मान लीजिए हंड्रेड स्क्वायर फुट का एरिया, उसमें कितने सर्वर रैक्स रख सकते हैं वो नंबर बढ़ जाता है, क्योंकि एक सर्वर का हॉट एग्जॉस्ट दूसरे में नहीं जाएगा और रेडिएटर उससे गर्मी निकाल देता है। और मतलब ये एड ऑन के तौर पे किया जा सकता है, तो ज़्यादा महंगा नहीं होता है इंस्टॉल करना। मतलब सबसे बेस्ट शॉर्ट टर्म सोल्यूशन है और काफ़ी अच्छा आपका datacenter डेंसिटी बढ़ा देता है। सर्वर को आप ज़्यादा पावरफुल नहीं कर सकते क्योंकि अभी भी आपके जो हीट निकल रहा है उसका तो मेन एयर के ही थ्रू कैरी किया जा रहा है, तो ये बेस्ट मतलब समझिए मीडियम सेंस ऑप्शन रहता है, फ्लोर स्पेस के लिए काफ़ी बढ़िया है। दूसरा होता है डायरेक्ट चिप कूलिंग, यानी कि इस तरह के जो हो गया आपका मतलब वाटर कूलिंग जिसको कहते हैं हम लोग, वो उसका सबसे बड़ा फ़ायदा कि ये उससे भी ज़्यादा ऊपर चला जाता है, यानी कि एयर सबसे कम है, रेडिएटर पीछे लगा देने से आप थोड़ा सा गेन कर लेंगे, पैकिंग एफिशिएंसी काफ़ी अच्छी हो जाएगी। उससे भी ज़्यादा टाइट करना चाहते हैं तो आपको ये डायरेक्ट चिप कूलिंग करनी पड़ेगी। और अगर उसके बाद और पावर चाहिए आपको, यानी कि पावर के बारे में मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि Computer जितना भी वॉट खाता है वो सीधा शुद्ध हीट में निकल जाता है। तो हिसाब यही समझना है कि अगर आप बोलते हो कि मेरा थ्रेडरिपर है या एपिक प्रोसेसर है या जीनॉन कोई प्रोसेसर है, ये सब अगर बोल रहा है कि थ्री हंड्रेड what खा रहा है तो थ्री हंड्रेड what का वो हीटिंग एलिमेंट है। तो इसीलिए कूलिंग के बारे में जब भी सोची जाती है तो वो शुद्ध ऐसे ही बात करेंगे, देखिए भैया ये हमारा रैक है, फिफ्टी किलो वाट तक ही आप इसमें रखिए, उससे ज़्यादा हम एयर से कूल ही नहीं कर पाएंगे, हवा उतना गर्मी इधर से उधर नहीं कर पाएगा। बहुत ज़्यादा मेहनत करें, बहुत ज़्यादा जेट इंजन जैसा फ़ैन आप लगा दे रहे हैं तो वो हंड्रेड किलो वाट तक पहुंचाया जा सकता है। और इसीलिए ज-, अ, मतलब सर्वर के फैंस इतने महंगे और इतने लाउड और इतने हाई आरपीएम के रहते हैं, तभी जाके वो उतना हवा सर्कुलेट कर सकता है कि वो सौ किलो वाट तक को किसी तरह ठंडा कर पाए। तो ये समझना ज़रूरी है। इसीलिए पावर जब आप लोग चाहते हैं तो वही बात होती है कि कितना किलोवाट का आप हैंडल कर सकते हैं। एक रैक को लीजिए, उसमें कितना किलोवाट आप हैंडल कर सकते हो। तो इसीलिए आप लोग सुनते होंगे एक रैक, रैक बात वही बोल रहे हैं रैक के बारे में। तो जैसे आपको सिंपल एग्जांपल दिया जाएगा कि अराउंड फिफ्टी नॉर्मली होता है, हंड्रेड बहुत ज़्यादा आपका नॉइजी हो जाएगा और, अ, पीछे लिक्विड रेडिएटर आप लगा के कर सकते हैं स्टैकिंग, ठीक है। फिर इन चिप में आप, अ, फिफ्टी किलोवाट को अराउंड वन फिफ्टी तक ले जा सकते हैं, लेकिन आपको उससे भी ऊपर जाना है। वन फिफ्टी भी मैं बहुत ज़्यादा बोल दिया, डायरेक्ट इन चिप में उतना नहीं जाएगा, अ, लेकिन मान लीजिए कि आपको है कि यार टू हंड्रेड तक का आपको जाना चाहता है, यानी कि एक रैक में आप इतना बड़ा बड़ा हाई पावर कंप्यूट यूनिट डालना चाहते हैं कि टू हंड्रेड किलोवाट का इलेक्ट्रिकल कंजम्पशन होगा, साइड इफेक्ट टू हंड्रेड किलोवाट का वो हीट भी निकालेगा, वो आप कैसे करेंगे? वहाँ पे Immersion Cooling आता है। ये काफ़ी हद तक आगे जा सकता है और आने वाले टाइम में आप सारे datacenter में वही लग ही जाएगा।
लेकिन उससे भी आगे आगे आप जाना चाहते हैं, जैसे रेंडरिंग फार्म हो जाए, एक एक सर्वर स्टिक्स जो लगे जाता है, मतलब जो एक एक ब्लेड रहता है वो जीपीयू है, और वो जीपीयू में बहुत वी रैम है, प्लस वैसे कई सारे जीपीयू हैं, प्लस वो सारे इंटरलिंक्ड हैं, तो बम बम मात्रा में बिजली खाता है। इसमें एक एक आराम से आपका 600, 800, 1 किलोवाट तक खाने लगता है। वहाँ पे तो आप आराम से, मतलब एक रैक में आराम से दो सौ किलोवाट तक पहुँच जाते हैं। तो उसको ठंडा करने के लिए क्या करना पड़ेगा, तो वही समझिए। और रहा बात एक दूसरी बात भी आ रही है, जैसे आप डायरेक्ट चिप कूलिंग कर रहे हैं, इसमें आप फ़ैन का अमाउंट कम कर दे रहे हो लेकिन ख़त्म नहीं कर रहे हो, क्योंकि अभी भी बहुत सारा और चीज़ है जिसको आपको ठंडा करना है, जैसे कि आपका पावर सप्लाई है, और ये भी भी को समझना होता है, जैसे पावर सप्लाई हो गया और वी रैम हो गया, ये दो चीज़ जनरली काफ़ी हॉट होता है। तो वी रैम मान लीजिए अगर नाइन्टी एट परसेंट भी इफिशिएंट है तो दो परसेंट टू हंड्रेड किलोवाट का अभी भी बहुत बड़ा हीटिंग एलिमेंट है, तो उसको तो आपको ठंडा करना पड़ेगा ना। वी रैम हो गया, आपका पावर सप्लाई, पावर सप्लाई मान लीजिए बहुत अच्छा इफिशिएंसी है, 99% इफिशिएंट है, 200 किलोवाट का 1% काफ़ी बड़ा हीटर होता है, मतलब उतने में हम लोग घर गर्म करते हैं। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि बहुत सारा और चीज़ होता है जैसे ठंडा करना, जैसे आपका वी रैम हो गया, पावर सप्लाई यूनिट हो गया, चिपसेट हो गया, बहुत सारा चीज़ होता है जिसको हमको ठंडा करना पड़ता है। तो Immersion Cooling ये सारे समस्या को सॉल्व करता है और आपका पावर डेंसिटी को ऑलमोस्ट अपर मैक्सिमम पे ले आता है कि अभी ऐसा है कि आप किसी वेंडर के पास जाके, यानी कि जितने भी लोग सर्वर्स बनाते हैं, उनसे आप मांग नहीं सकते कि हमें इससे ज़्यादा पावर का दो, वो देगा ही नहीं, है ही नहीं किसी के पास कुछ भी इक्विपमेंट ऐसा नहीं है। आने वाले एक दो जनरेशन में शायद वहाँ तक पहुँच पाएँ। तो आते हैं Immersion. तो Immersion का आइडिया ये है कि पूरा सर्वर लो और डब्बा डुबा दो उसको, एकदम डुब से डुबा दो पूरा लिक्विड में। अब कौन सा लिक्विड होता है वो बाद में डिस्कशन करेंगे, लेकिन आपको पूरा का पूरा सर्वर, पूरा सर्वर आपका अंदर होना चाहिए। ऐसा नहीं कि सिर्फ चिप को अंदर डाल रहे ना, पूरा का पूरा सर्वर, इसी को हम Immersion कहा कहते हैं। और इसका सबसे बड़ा फायदा होता है कि हर कंपोनेंट ठंडा हो जाता है, यानी कि मदरबोर्ड ऐसा नहीं हो रहा कि मदरबोर्ड का कुछ कुछ हिस्सा एकदम ठंडा है जहाँ पे आपका लिक्विड ब्लॉक है और बाकी हिस्सा धीप रहा है ना, पूरा का पूरा कंपोनेंट एक थर्मल इक्विलिब्रियम पे आ जाता है। इससे लाइफ स्पैन बढ़िया रहता है। आप लोग कई बार सुनते हैं कि रैम स्टिक बार बार लूज हो जाता है कि आपको निकाल के रीसीटिंग, रैम रीसीटिंग क्यों है इतना? क्योंकि बात है कि टेम्परेचर जो एक्सपैंड और कॉन्ट्रैक्ट करता है, उस स्प्रिंग पिन जो है वो उतना एक्यूरेटली नहीं रह पाते हैं। तो अगर आप सारे का टेम्परेचर फिक्स कर दो कि गर्म ठंडा होना ही नहीं है तुम्हारे सबका टेम्परेचर, हर एक कंपोनेंट का, जैसे सर उसमें आपका जितने चोक हैं, जितने कैपेसिटर हैं, जितने आ, मतलब रजिस्टर हैं, हर एक का अगर आप टेम्परेचर फिक्स कर देते हो बहुत लंबा चलेगा। तो यही उसका सबसे बड़ा फायदा कि आप लिए और डुब से डुबा दिए, मतलब उसे बाल्टी में डुबा देते हैं। और इससे आप ये समझिए कि अगर आप पंखा हटा देते हैं, कोई भी आप सिस्टम लगा रहे हो उससे आप पंखा हटा देते हैं सर्वर के इंडस्ट्री में, आप 20% एनर्जी सेविंग करते हो। ये ये समझना बहुत ज़रूरी है कि हमारे नॉर्मल डेस्कटॉप में फ़ैन उतना बिजली नहीं खाता, 1-2% ही खाता है, लेकिन सर्वर की दुनिया में चूँकि आपको पता है ना कि उतना छोटा एरिया में उतना ज़्यादा हीट प्रोड्यूस कर रहे हैं, तो मतलब आपको जेट इंजन जैसा एयर फ्लो चाहिए तभी जाके उससे हवा आप रिजेक्ट कर पाएंगे, मतलब एयर कैप्चर ही नहीं कर पाएगा हीट अगर फ्लो रेट बहुत कम रहा। और इसीलिए सर्वर में जितने रेडिएटर्स आते हैं जनरली एल्यूमिनियम कभी नहीं हो सकता, कॉपर रहता है। क्यों? क्योंकि उनका फ्लो रेट उतना हाई है कि वो एल्यूमिनियम और कॉपर के बीच का अंतर बता सकते हैं। एल्यूमिनियम मतलब डेस्कटॉप के लिए एल्यूमिनियम बहुत ज़्यादा है, कॉपर का कोई मतलब नहीं, लेकिन सर्वर के लिए कॉपर ज़रूरी हो जाता है क्योंकि एयर फ्लो इतना है कि वो डंप कर पाते हैं हीट।
और उससे आपको क्या होगा, अगर आप सारे पंखे हटा देते हैं, आपका बिजली बच रहा है, बल्ले बल्ले। दूसरा, नॉइज़ कम हो जाता है। ये ये समझना ज़रूरी है कि यहाँ सब पे आपको हियरिंग प्रोटेक्शन चाहिए, यानी कि 80 डेसिबल से 90 डेसिबल तक का ये सब जगह लाउड रहता है, यानी कि हियरिंग प्रोटेक्शन, जितने भी आपके डेटा साइंटिस्ट हैं, जितने इंजीनियर्स हैं, जितने भी सिस्टम एडमिन हैं, जिनको वहाँ रहना पड़ेगा, मतलब होता रहता है हर कोई जा जाके चेक करना, मेंटेन करना, वो सबका बैंड बच जाता है, तो उनको हियरिंग प्रोटेक्शन पहनाना पड़ता है, मुश्किल है। और कई बार आपका जैसे हार्ड डिस्क है या कुछ भी एस एस डी भी है, कभी ऐसा नहीं है कि कभी ख़राब नहीं होता, बीच बीच में करना पड़ता है, मेंटेनेंस के टाइम दिमाग ख़राब होगा। और प्लस डस्ट का इशू नहीं होता है, आप उतना बड़ा फ़ैन चला रहे हैं कि डस्ट क्रिएट होने लगेगा, वो हर चीज़ से मतलब थोड़ा सा पेंट का फ्लेक उखड़ा, थोड़ा सा मतलब इंसान अगर अगल बगल से गुजर रहा था उसका स्किन सेल डस्ट बनने लगेगा। आपका वैक्यूम ये क्या बोलते हैं, आपका जो एच वैक सिस्टम है यानी एयर कंडीशनिंग यूनिट है, वो कितना भी इफिशिएंट हो डस्ट हटाने में थोड़ा सा बचेगा। और इतना तेज पंखा लगा रहे हैं कि धीरे धीरे डस्ट बिल्डअप सर्वर्स में भी हो जाता है, जबकि ऑलमोस्ट क्लीन रूम रखना पड़ता है तब भी। तो वही समझ, ये दो समस्या आपका खत्म हो जा रहा है कि आपका आवाज़ बहुत कम हो जाएगा और डस्ट का भी इशू नहीं रहेगा कंपोनेंट के लिए। लेकिन साइड इफेक्ट है, आपको छत्ता पे क्रेन लगाना पड़ेगा, यानी कि जो भी आप फ्लोर प्लान डिज़ाइन करेंगे नीचे कुछ नहीं चाहिए ज़मीन के, लेकिन ऊपर आपको क्रेन डालना पड़ेगा, नहीं तो ये सारे कंपोनेंट को अगर एक शॉट में हटाना पड़ गया मेंटेनेंस के लिए, सर्विसिंग के लिए या किसी भी चीज़ के लिए, तो आपकी बैंड बचेगी। नॉर्मल सर्वर जैसा ना ऐसा रैक में उठाया, थोड़ा सा ट्रॉली में डाल दिया, चल दिए, आपको बड़ा फजीयत वाला चीज़ चाहिए। और प्लस पैकिंग गिनती में ख़राब हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे आपको ये समझिए, ये सब आपको तभी करना है जब आपका फ़ायदा होगा डेंसिटी बढ़ाने से। तो डेंसिटी लोग क्यों बढ़ाना चाहिए, क्यों नहीं, मतलब कि आपको बोल रहा हूँ कि यहाँ पे आप डेंसिटी देख सकते हैं, एक सर्वर दूसरा सर्वर, इससे दुगना सर्वर आप भर सकते हैं अगर आप सीधा हॉरिजॉन्टल खड़ा रखते हैं तो। तो ऐसा क्यों नहीं किया जाता? बात है कि कई सारे केसेस में अगर आप सर्वर को पैक कर पाते हैं, यानी कि खूब सारे जीपीयू को बहुत छोटे एरिया में रख पाते हैं, बहुत सारे एक्सटर्नल बेनिफिट मिलने लगता है। यानी कि जैसे आप सबका फ्रेम बफर्स को इंटरसिंक कर सकते हैं और वो सिंक डायरेक्ट कॉपर से कर पाएंगे तो ज़्यादा बेनिफिट होगा। जो आप देखते हो कि सर्वर वाले ग्रेड के जीपीयूज जितने आते हैं उसमें इंटरलिंक्स आते हैं, वो इंटरलिंक्स बहुत सारे जीपीयू को जोड़ने देता है, वो आप कर ही नहीं पाओगे अगर डेंसिटी आपके पास नहीं है। तो अगर आप उसका फ़ायदा उठाना चाहते हैं कि हाँ हमें बहुत हाई डेंसिटी चाहिए जो एयर से होगा ही नहीं, तभी इसको करें, क्योंकि गिनती में आपका नंबर कम हो जाएगा, देखने में आपका नंबर कम हो जाएगा कितने सर्वर्स हैं, लेकिन पर सर्वर का कंप्यूट आउटपुट आप इतना बढ़ा सकते हो कि वो साइड इफेक्ट जो है, जो साइड इफेक्ट आया कि गिनती में कम आ रहा है, वो सॉल्व हो जाएगा। और एंड में यही ज़्यादा काम कर पाएगा क्योंकि छोटे से एरिया में डेटा को इधर उधर करना बहुत इफिशिएंट होता है। जैसे कि एग्जांपल दें, आपका एस एफ पी एफ जो पोर्ट्स होते हैं, जैसे हम उस पर एस एफ पी एफ लगाते हैं, फिर ऑप्टिकल लगाते हैं, फिर ऑप्टिकल से एस पी एफ डालते हैं, फिर उसको ये करने करने की ज़रूरत ही नहीं है। कॉपर, काम खत्म, कम गर्मी में, सस्ते में भी होगा। तो इसीलिए ये थोड़ा सा आपको लेकिन समझ होना चाहिए, देखने में बहुत खराब लगेगा, अरे यार भरा हुआ नहीं है, जबकि datacenter पूरा भरा हुआ है, कचाकच भरा हुआ है, वैसा नहीं होगा, क्योंकि ऑब्वियसली ये इतना हाई डेंसिटी रखते हैं कि ज़रूरत नहीं है। और दूसरी बात, फिजिकल चीज़ का भी लिमिट है। ये खड़ा मतलब टब खड़ा करेंगे तो प्रॉब्लम ये हो जाएगा कि टब कितना बड़ा मशीन आपको लगाना पड़ेगा, क्रेन लगाना पड़ेगा उसको उठा के निकाल सके। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि पैकिंग जो आपका हॉरिजॉन्टल हो जाएगा वर्टिकल की जगह पे। तो ये हुआ Immersion. तो वही समझिए, डस्ट का समस्या खत्म, फैंस की समस्या खत्म।
अब बात करते हैं Phase change के बारे में, यानी आप इस तरह के काफ़ी सारे वीडियोस देखते होंगे जिसमें लिक्विड बॉईल कर रहा है, तो इसको कहते हैं Phase change. तो जनरली इस्तेमाल किया जाता है फ्लोरीन कार्बन बेस्ड का कोई फ्लूइड इस्तेमाल करते हैं। एग्जैक्ट फ्लूइड क्या है वो आप खरीदिए, उसको लैब में डालिए तब पता चलेगा एग्जैक्ट क्या है। जनरली कोई कंपनी मुंह खोल के नहीं बताती कि हमारा ये है, तो वो फ्लूइड मिलते हैं मार्केट में, आप खरीद सकते हो। और इसमें आपको हर चीज़ को गैस टाइट एक रैक में सील करना हो, जैसे ये है, ये तो वीडियो के लिए खुला हुआ दिखा लेकिन खुला नहीं रहेगा, पूरी तरह से सील रहेगा। और इसमें आप 250 किलोवाट, मतलब एक रैक आपको जो भेजा जाएगा उसके अंदर 250 किलोवाट का पावर कंजम्पशन कर सकते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा बड़ा है। 250 किलोवाट बहुत ज़्यादा पावर होता है। बोले मतलब मार्केट में अभी आपको ये हो दिक्कत होगा किसी से खरीदने का, मतलब चाहे गीगाबाइट हो, चाहे एमएसआई हो, चाहे एसूस हो, ये सबसे अगर आजरॉक हो, ये सबसे खरीदने जाएंगे तो आपको मुश्किल से भी वो लोग दे पाएंगे कि ठीक है भैया ये वन रैक में आपका 150 वाट कंजम्पशन, ये 150 किलो वाट कंजम्पशन कर रहा है। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि बहुत ज़्यादा ये पावर कैपेसिटी रखता है, यानी कि आज नहीं आने वाले कई टाइम तक, मतलब कई जनरेशन का हार्डवेयर आप अपडेट कर पाओगे तब भी ये बोले कूलिंग सिस्टम बोले भाई हम संभाल लेंगे, टेंशन वाली बात नहीं है। इसको कोई पंप नहीं चाहिए, लिक्विड जो है वो बॉयल हो रहा है, मतलब लिटरली वो फिजिकली बॉयल हो रहा है, तो पूरा सर्कुलेशन जो है बिना पंप के हो रहा है। और जो भी ये फ्लोरीन कार्बन इस्तेमाल किया जाता है वो जनरली लो बॉइलिंग पॉइंट पर इस्तेमाल किया जाता है, अराउंड माइनस जैसे आपका वाटर होता है हंड्रेड पे बॉईल करता है, ये कोशिश की जाती है कि फिफ्टी डिग्री सेल्सियस से नीचे में बॉईल हो सके, तभी ये बहुत अच्छा चल पाएगा। और इसके ऊपर आप जो कॉपर सा एरिया देखते हो उसमें आप नॉर्मल मतलब जो आपका बिल्डिंग का कूलिंग लिक्विड है उसको चलाएंगे, जैसे कि पानी हो जाए रेडिएटर से तो वो चलाएंगे, वो इसको ठंडा कर देगा और उस पर कंडेंसेशन हो जाएगा। तो वही समझिए आपने बॉईल किया, आपका लिक्विड डाला, लिक्विड कंपोनेंट पावर ड्रॉ किया, बॉईल करने लगा, बॉईल जाके कंडेंसेंट कंडेंसर में गया, कंडेंसर में आप अपना जो भी फैकल्टी वाटर है वो फैकल्टी वाटर आप उसमें चलाएंगे या फैसिलिटी वाटर्स। फैसिलिटी वाटर को आप कैसे ठंडा करते हो वो आप पे कुछ कुछ केसेस में रनिंग कर देंगे, अगर बहुत ज़्यादा सस्ता पानी है तो जनरली उसको वाटर चिलर में डाला जाएगा या इवेपोरेटिव कूलिंग में डाल सकते हैं या ड्राई कूलर में भी डाला जा सकता है अगर पानी महंगा है तो। तो ये सब करके आप सीधे सीधे ठंडा कर रहे हैं। यहाँ पे मतलब Computer ही बॉईल कर रहा है आपका सारा कंपोनेंट और जो आपका फैसिलिटी वाटर है वो उसे ठंडा करके वापस कर, ये सर्कुलेशन चलता रहेगा। लेकिन चूंकि ये बॉईल हो रहा है और कोई भी गैस टाइट सिस्टम ऐसा नहीं बनाया जाता जिसमें कभी गैस ख़त्म ना हो, तो ये धीरे धीरे आपका गैस का मतलब लिक्विड जो है उसका लेवल घटेगा। तो जनरली कहा जाता है कंपनी जो सेल करती है कहती है दो साल में आपको हर दो साल में रिफ्यूलिंग करनी पड़ेगी, मतलब लिक्विड आपको टॉप अप करना पड़ेगा। तो और ये फ्लूइड बहुत महंगा होता है। तो ये होता है Phase change सिस्टम। लेकिन बेनिफिट सारा हाई तो आप झेलने के बाद आ, इसका ये है कि 250 किलोवाट तक जाता है। लेकिन आपको थोड़ा समझना पड़ेगा ये टॉक्सिक होता है, यानी कि इसका फ्यूम जो है आ, वो आपके स्टाफ के लिए हैजर्डस है, तो यानी कि पूरी तरह से सील होना चाहिए। और अगर कोई खोल के इसके अंदर मेंटेनेंस कर रहा है तो उसको पास गैस मास्क होना चाहिए। ये वो टॉक्सिन जो आप रिलीज़ कर सकते हो गैस के तौर पर वो सीरियस बात है, हलवा के तौर पर नहीं लिया जाएगा।
अब बात करते हैं Single Phase सिस्टम, यानी कि सीधा वो लिक्विड ही है। तो टेक्निकली ये बात समझना ज़रूरी है, अगर आप चाहें तो सर्वर को आप पानी में डुबा सकते हैं। अगर आपका शुद्ध डिस्टिल वाटर है तो पानी में कोई शॉर्ट नहीं करेगा वो। ऐसा क्यों? क्योंकि पानी डाइलेक्ट्रिक होता है, बाय डिफॉल्ट डाइलेक्ट्रिक होता है, लेकिन जनरली उसमें चूँकि वो यूनिवर्सल सॉल्वेंट है, कुछ ना कुछ मिला ही रहता है, इसलिए वो उतना इफेक्टिव नहीं रहता। लेकिन हाँ, जहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा ही पावर को ठंडा करना है वहाँ पानी में ही डुबाना पड़ता है। एग्जाम्पल जैसे कि आपके पावर प्लांट्स होते हैं, उसमें जनरेटर होता है, जनरेटर में स्टेटर होता है जिसमें बिजली बनती है, मेगावाट्स में बिजली बनती है, उसको ठंडा कैसे करते हैं? पानी चला के। इस मजाक नहीं करो, पानी से ठंडा किया जाता है पावर प्लांट के जनरेटर, जो 50, 100, 200 मेगावाट के जनरेटर होते हैं, वैसे करके उसको ठंडा किया जाता है कि भैया और तो कोई ऑप्शन ही नहीं है, और कोई फ्लूइड उतना थर्मल लोड बर्दाश्त ही नहीं कर सकता, तुरंत बॉईल कर जाएगा। तो जैसे यहाँ बताया हमने कि वो 50 डिग्री सेल्सियस होते ही बॉईल करने लगेगा, पानी है कि भैया 100 तक संभाल लेगा, और ऑयल में उतनी कैपेसिटी नहीं होती है, तो आपको घूम फिर के पानी ही इस्तेमाल, हाँ, लेकिन उसमें बहुत फिल्ट्रेशन लगाया जाता है कि भैया गलती से भी उसमें कंटेमिनेशन नहीं होना चाहिए, क्योंकि एक तो आप 11 केवी की बात कर रहे हो, ऊपर से मेगावाट्स की एनर्जी की बात कर रहे हो, तो शॉर्ट आउट होना बूम कर देगा। और प्लस रोटर ठंडा के लिए हाइड्रोजन करते हैं, तो यहाँ पे वही समझिए कि यहाँ पे भी हाइड्रोकार्बन बेस्ड करते हैं, मतलब एक समय का ऑयल है, लेकिन कौन सा है वो कोई कंपनी नहीं बताया, आप लीजिए खरीदिए और उसके बाद उसको एनालिसिस डालिए लैब में, लेकिन जनरली नहीं मिलेगा। तो डाइलेक्ट्रिक फ्लूइड है। आ, तो इसका ये फ़ायदा है कि आप पूरा जो सर्वर है आपका टब में डाल देते हैं, इसको सील करने की ज़रूरत नहीं है, मतलब ढक्कन रखो, एक कचरा ना गिरे उसमें, कोई आदमी ना गिरे, वो सब के लिए रख दोगे, लेकिन आपको इसको सील करने की ज़रूरत नहीं है। बस एक डब, टब जैसा है, जैसे आपका बाथ टब होता है वैसे एक टब है, टब में आप कंपोनेंट्स डाल दे रहे हो, और इसमें आपका जो फ्लूइड है वो बॉईल नहीं कर रहा है, तो आपको एक पंप और हीट एक्सचेंजर चाहिए, यानी कि आपने फ्लूइड डाला, पंप फ्लूइड खींचा, हीट एक्सचेंजर में डाला, हीट एक्सचेंजर आपका बिल्डिंग वाटर में एनर्जी डंप कर दिया, फिर उसके बाद जो ठंडा हो गया उसके बाद आराम से वो रिसर्कुलेशन करेगा। तो पंप और हीट एक्सचेंजर आप ऐड कर रहे हो और बॉयल ऑफ नहीं है, तो इसका फ़ायदा होता है कि कंपनी क्लेम करती है कि अराउंड 15 ईयर्स तक आपको इसमें रिफिलिंग नहीं करनी पड़ेगी। ये सस्ता फ्लूइड है, लेकिन आ, मतलब इतना फ्री का फ्लूइड नहीं है, थोड़ा सा तो खर्च करना ही पड़ेगा। और बहुत लोग तो इसको बिटकॉइनिंग माइनिंग के टाइम में इसका काफ़ी डिमांड हो गया था, तो सब लोग समझ में गया बिटकॉइनिंग माइनिंग में आप एनर्जी अगर वेस्ट कहाँ होता है सबसे ज़्यादा, वो होता है कूलिंग में। अगर आप कूलिंग को एफिशिएंट करते तो आपका प्रॉफिट बढ़ जाता है। तो काफ़ी लोग इसका डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया। और इसका ये समझिए जनरली ये ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव है Phase change के कंपेयर में। Phase change वाला काम करता है, लेकिन उसको गैस टाइट रखना प्लस उसके साथ काफ़ी सारा सेफ्टी हैजर्ड है, क्योंकि वो हैजर्डस फ्लूइड है तो सीरियसनेस बढ़ जाता है, तो उस सब कारण से उसका कीमत थोड़ा ज़्यादा आता है पर यूनिट के हिसाब से, ये कॉस्ट इफेक्टिव आता है। लेकिन ये थोड़ा साइड इफेक्ट रहता है कि 200 किलोवाट से ऊपर ये नहीं जा सकता। ये मतलब बहुत ज़्यादा, जैसे आप देख रहे हैं ना कि पावर सप्लाई सीधे धक से डाल दिया गया, टाडा डाल दिया। तो इसका थोड़ा ये साइड इफेक्ट ज़रूर है कि आप बहुत ज़्यादा पावर नहीं आ, आ, कर सकते, लेकिन एयर से आप बहुत आगे जा चुके हैं। मतलब कि अभी के टाइम में 250 तो बहुत आगे का बात हो रहा है और 200 भी इतना ज़्यादा है कि किसी भी कंपनी से आप जाएं वो सीधे आपको नहीं बोल सकता कि हाँ हमें ये एएमडी का ये प्रोसेसर दे दो, ये 200 किलोवाट पर सर्वर, वो नहीं होगा सर, होगा ही नहीं। किसी भी अभी करंट सेटअप में ये 200 किलोवाट का रेटिंग क्रॉस करना पॉसिबल ही नहीं है। तो इसीलिए ये अभी बहुत चल रहा है क्योंकि ये सिंप्लिसिटी इसकी ज़्यादा है कि कोई भी टॉक्सिक लिक्विड के साथ आसपास नहीं रहना चाहता। हाँ, आपका कुछ ऐसा है कि डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस में आप सीरियस काम कर रहे हो और आपको बेस्ट ऑफ दी बेस्ट चाहिए तो इसलिए आप उस पर खर्च करो। बड़ी बड़ी कंपनी उसको भी सपोर्ट करे, लेकिन मेजॉरिटी कंपनी धीरे धीरे इसमें आ रही है कि भैया वो 250 दे रहा है, ये 200 दे रहा है, एयर में हम जो चल रहे हैं वो 100 के अंदर है। तो हिसाब वही रहती है कि घूम फिर के हो जा रहा है कि ये काफ़ी है और अब इसको भी काफ़ी स्केल कर सकते हैं, डेंसिटी का फ़ायदा पूरा उठा सकते हैं, लाइफ स्पैन भी काफ़ी अच्छा है और चूँकि कोई भी वेपर नहीं है, बॉयल ऑफ नहीं है, पंद्रह पंद्रह साल तक चिल रहना है, तो वो काफ़ी लोगों को पसंद आता है। तो इसको Single Phase Immersion Cooling कहते हैं। कैसा रहा हूँ, पा, पानी में कर सकते हैं बट एब्सोल्यूट डिस्टिल वाटर होना चाहिए वो, उसमें टीडीएस एकदम ज़ीरो होना चाहिए, पीपीएम एकदम कम होना चाहिए। तो बात करें भविष्य में क्या होगा, तो यहाँ समझना ज़रूरी है कि हम लोग हर कंपनी जो भी है, चाहे गूगल हो, अमेज़ॉन हो, व्हाट्सएप हो, फेसबुक हो, आपका अमेज़ॉन वेब सर्विस हो, आपका माइक्रोसॉफ्ट अजूर हो, जितने भी कंपनी है सब फोकस कर रहे हैं पावर यूजेज इफिशिएंसी पे, यानी कि ये वेक्टर आपको मार्केट में दिखेगा, पीयूई जिसको कहते हैं। तो पीयूई का मतलब क्या होता है, तो आपको इस तरह का पीयूई का ग्राफ दिखाया जाता है, तो जो भी लोग datacenter में काम करते हैं उन्हें ये पता रहता है। तो पीयू का मतलब है कि अगर आपका एयर कूल्ड सिस्टम का पीयू देखेंगे तो होता है 1.67। मतलब क्या है, मतलब है कि अगर आपका 10 मेगावाट का Computer है कि 10 मेगावाट बिजली सारा बिजली खाएगा, सिर्फ बिजली की खपत है आपका 10 मेगावाट कंप्यूटिंग में, मतलब आपका जीपीयू, पावर सप्लाई, वीरैम, ये सब, मतलब कि आपको इतना बिजली चाहिए Computer चलाने के लिए, नेम प्लेट कैपेसिटी, तो आपको 16 मेगावाट बिजली खरीदना पड़ेगा तभी जाके आप उसे ठंडा भी कर पाएंगे। समझिए, आपका 10 मेगावाट का Computer के लिए वो 6 मेगावाट एक्स्ट्रा खपत करना पड़ रहा है, इसीलिए वो 1 पॉइंट आइडियली 1 होगा, लेकिन 1.67 उतना मुश्किल है। इसीलिए समझिए कि सर्वर सस्ता चीज़ नहीं है, और इसीलिए इंडिया सब में सर्वर कोई नहीं डालता है। अब मतलब यहाँ कस्टमर इतने बढ़ गए हैं कि यहाँ का हाई एम्बियंट के लिए आ, का जो पेनल्टी पड़ेगा वो लोग अफोर्ड करते हैं, क्योंकि लेटेंसी से आपका कस्टमर एक्सपीरियंस खराब हुआ तो लोग अफोर्ड करते हैं। इसलिए इंडिया में कोई सर्वर नहीं है, सब सर्वर बनाना चाहते हैं रशिया में, एकदम ठंडा एरिया में, ताकि वो ये जो कूलिंग इफेक्ट है वो थोड़ा कम रहे। मतलब कूलिंग भी क्या होता है, सीधे रेडिएटर लगा देंगे, पानी बाहर से घूम रहा है, बस एकदम चल, कोई टेंशन ही नहीं है। आइसलैंड में ये सब जो आप लोग भी सुन कि वहाँ पे जियोथर्मल से एनर्जी आ रही थी और टेम्परेचर ठंडा था, सब बिटकॉइन फार्म वहीं डाल दिया गया। तो मेन वही दिक्कत है, इसीलिए datacenter बनाने टाइम टेम्परेचर के बारे में जो लोग बात करते हैं वो वही है कि आप आप बोलो मेरा 10 मेगावाट का Computer क्या बिल आएगा सर, 16 मेगावाट का बिल आएगा आपका, तो समझ रही दिक्कत होता है। अब Immersion Cooling का जो कूलिंग फैक्टर है, जो पावर यूज इफिशिएंसी है, वो 1.05 के अंदर ही है। तो इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है कि अगर आप Computer खरीदते हैं 10 मेगावाट का, 11 मेगावाट के नीचे आप रहोगे, मतलब डॉट देके बहुत बड़ा नंबर आ रहा था इसीलिए मैंने सीधा लिख दिया 11 मेगावाट, समझ रहे हो, 5 मेगावाट का सीधा आपका पावर सेविंग हो रहा है, तुरंत फर्क पड़ जाएगा आपका बैंक बैलेंस में, तुरंत।
तुरंत। और ऐसा वही समझिए, मैं बोलता हूँ ना, किसी को पर्यावरण से लेना देना, लेकिन सबको पैसा से लेना देना है। पैसा बचाने से सबको बहुत ज़्यादा खुशी होती है, दिल को तसल्ली मिलती है, अरे मेरा मंथली बिल कम है, आ हा हा, ऑर्गेजम आ जाता है। तो वही वाली बात हो जाती है कि इसीलिए सब लोग इस पर कूद रहे हैं। Immersion Cooling पे हर कंपनी जो कर सकती है, चाहे वो गीगाबाइट हो चाहे फुजिनॉन हो, जो भी कंपनी इस पर कूद सकती है सब कूद रही है। थ्री एम हो, हर कोई कूद रहा है। कारण यही है कि ये फैक्टर एयर कूलिंग आपको यहाँ रखता है, आपको यहाँ वन एब्सोल्यूट होगा, परफेक्ट होगा। वन लेकिन पहुँचना मतलब थोड़ा सा मुश्किल है, क्योंकि आपको वो हीट का कुछ और करना पड़ेगा जिससे प्रोडक्टिव हो, जिससे आपका पावर कंजप्शन घटे, तब जाके आप वन से नीचे आओगे। तो देखिए, और तभी I don't think one से नीचे होगा, वो technically one plus extra uses, मतलब वो एनर्जी रिकवरी सिस्टम जैसा होता है ना, जेट इंजन से आप मेन पावर निकाल लिया और उसका एग्जॉस्ट से फिर से वाटर बॉईल करके फिर से सिस्टम चला लिया, तो वो वाली बात हो जाएगी, है, किया जा सकता है। तो मेन वही समझिए कि पी यू ई के पीछे ही सब लोग भाग रहे हैं, इसीलिए सर्वर्स इतना हलवा वाला चीज़ नहीं कि अरे इंडिया में हर चीज़ का सर्वर क्यों नहीं। बात वही है कि नेटफ्लिक्स अगर चाहेगा भी कि इंडिया में सर्वर डाले, वो देखेगा कॉस्ट देखेगा भैया हमारा यहाँ datacenter क्या की कॉस्ट क्या आ रहा है, बाकी सब चीज़ हटा दीजिए। वो जैसे देखा कि इंडिया का एम्बिएंट फिफ्टी डिग्री सेल्सियस रहता है, ये शायद उससे भी ऊपर चला जाए, वन पॉइंट सिक्स सेवन से भी ऊपर चला जाए, बोले भाई नहीं लुट जाएंगे। और नेटफ्लिक्स को लेटेंसी से उतना फ़र्क नहीं पड़ता, तो वो आयरलैंड का सर्वर से या रशिया का सर्वर से हम लोग को डेटा भेज सकता है। तो वही समझना बहुत ज़रूरी है कि हम लोग को बहुत सारे सर्वर चाहिए और सर्वर का इफिशिएंसी के लिए ये डेंसिटी बढ़ाना फ़ायदेमंद रहेगा हर मामले में। और कुछ लोग ये भी कंपनी अपना जैसे बहुत हाई 200 किलोवाट में मान लीजिए आपका अच्छा खासा रेंडर फार्म बन जाता है, बिल्डिंग के नीचे ही रख लीजिए ना सर। जैसे कि बहुत लोग ऑन साइट सर्वर्स बनाना चाह रहे हैं क्योंकि लेटेंसी का कोई तोड़ा नहीं है, आप कुछ भी करके लेटेंसी नहीं चेंज कर सकते। तो लेटेंसी के लिए क्या चेंज कर सकते हैं, डिस्टेंस कम कर सकते हैं। इंडिया में आपका कस्टमर्स है, इंडिया में ही सर्वर डालिए। आपके फिलीपींस में है, फिलीपींस में ही डाल दिए। पाकिस्तान में है, पाकिस्तान में ही डालिए। नेपाल में, नेपाल में ही डालिए। तो वो किया जा सकता है। तो उसको करने के लिए आप बहुत बड़ा बड़ा चीज़ बनाना नहीं चाहोगे, सस्ते में निपटा दो, क्योंकि साइज फुटप्रिंट बहुत छोटा है। तो ये धीरे धीरे ये ऐसी technology जो आज जो लोग इसमें मेहनत कर रहे हैं, कल धीरे धीरे ये लोग पैसा छापेंगे। तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन Immersion Cooling के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, कुछ सीखने मिला, कुछ समझ में आया हो। अगर ऐसा है लाइक करते हैं, दोस्तों शेयर करते हैं, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक दबा सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चलेगा कितना ना पसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कमेंट लिखें, मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।